नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज का वीडियो पोस्ट ऑफिस की एक सेविंग स्कीम पर है, बहुत ज़बरदस्त वीडियो है। जो हमने एक वीडियो बनाया था sukanya samriddhi yojana पर, तो उसमें एक पात्रता थी कि बच्ची 10 वर्ष से कम उम्र की होनी चाहिए। तो कुछ लोगों ने कमेंट किया कि 10 वर्ष से अधिक उम्र की बच्ची या बच्चे के लिए, मतलब लड़का या लड़की के लिए कोई योजना हो तो बताइए। तो इसी तरह की एक योजना पोस्ट ऑफिस में है। तो क्या है ये, इसके बारे में हम डिटेल में आपको बताएंगे, तो स्किप मत करिएगा, पूरा समझिएगा। सबसे पहले समझ लीजिए कि जो पोस्ट ऑफिस की सेविंग स्कीम होती है, इसमें बैंक की तुलना में थोड़ा ज़्यादा ब्याज मिलता है। पहला फायदा तो पोस्ट ऑफिस में खाता खुलवाने का ये होता है। दूसरा कि पोस्ट ऑफिस में विभिन्न प्रकार की योजनाएं चलती रहती हैं, जिससे कि पोस्ट ऑफिस के सेविंग इंटरेस्ट से ज़्यादा इंटरेस्ट उस पर मिलता है। जैसे एक 5 वर्ष का आरडी होता है तो उसमें, अ, 2000, 3000, 4000 करके आप जमा कर सकते हैं, ज़्यादा ब्याज मिलता है। इसके अलावा आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूं पोस्ट ऑफिस की सेविंग स्कीम, इसमें 10 वर्ष से अधिक उम्र का अगर कोई पढ़ने वाला बच्चा है या बच्ची है तो उसका भी खाता खुल जाएगा। अगर 10 वर्ष से कम उम्र का है तो उसका भी खाता खुल जाएगा। इसमें एक मुफ्त रकम जमा होती है और बदले में ब्याज मिलता है। उस ब्याज के जरिए आप अपने बच्चे की फीस जमा कर सकते हैं, ट्यूशन फीस जमा कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं 5 वर्ष के लिए। तो क्या है, तो सबसे पहले समझिए कि इस योजना का नाम है MIS। MIS मतलब मंथली इनकम स्कीम। इसमें देखिए, पहले समझिए कि मान लीजिए कि बच्चा अगर 10 वर्ष से कम है या फिर 10 वर्ष से ज्यादा, मतलब उसकी उम्र या तो 10 वर्ष से कम होगी या 10 वर्ष से ज्यादा। लड़का भी हो सकता है, लड़की भी, ध्यान रखिएगा ये केवल बच्चियों के लिए नहीं है, सबके लिए है। अगर मान लीजिए कि आपका बच्चा, चाहे एक बच्चा हो, चाहे दो बच्चा हो, चाहे तीन बच्चा हो, यहां बच्चे से कोई मतलब नहीं है, इसमें पेरेंट्स की भूमिका है। जैसे 10 वर्ष से कम उम्र का आपका कोई बच्चा है तो उस बच्चे के नाम से खाता नहीं खुलेगा यहां पर, ठीक है, आपके नाम से खुलेगा, आप यानी कि पिता के नाम से या फिर माता के नाम से, लेकिन उस बच्चे की भूमिका रहेगी, उस बच्चे का नाम, जन्म प्रमाण पत्र उस बच्चे का वहां पे लगेगा, बाकी डॉक्यूमेंट्स आपका लगेगा। तो यानी कि 10 वर्ष से कम अगर बच्चे की उम्र है तो उसके माता या पिता उसके गार्जियन रहेंगे, यानी कि खाता धारक रहेंगे। कितने समय के लिए? तो 5 वर्ष के लिए।
ठीक है, अगर मान लीजिए दस वर्ष से ज्यादा उम्र है बच्चे की तो बच्चा स्वयं खाता धारक हो जाएगा, यानी कि बच्चे के स्वयं के नाम से खाता खुलेगा और समय कितना होगा, यहां भी पांच वर्ष। तो एक बात समझ में आई कि अगर बच्चा दस वर्ष से कम है तो माता-पिता के नाम से खुलेगा, बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र लगेगा और पांच वर्ष के लिए होगा। बच्चा दस वर्ष से अधिक का है तो बच्चे के नाम से खुलेगा और ये भी पांच वर्ष के लिए होगा। इसमें होगा क्या, तो इसमें एक ही बार में जमा करना पड़ेगा। एक ही बार में, एक ही बार में कितना आप जमा कर सकते हैं, तो कम से कम एक हजार रुपए और अधिक से अधिक चार लाख पचास हजार, यानी कि साढ़े चार लाख रुपए। अब एक हजार से लेकर के यानी कि दो हजार, तीन हजार, एक लाख, दो लाख, डेढ़ लाख, ढाई लाख, साढ़े तीन लाख, चार लाख, साढ़े चार लाख रुपए तक कोई भी व्यक्ति एक खाता खुलवा करके उसमें जमा कर सकता है। अब जब जमा कर देते हैं तो होता क्या है, तो एक हजार आप जमा करते हैं या फिर साढ़े चार लाख जमा करते हैं, दोनों पर जो ब्याज मिलता है वो मिलता है साढ़े छह दशमलव छह परसेंट वार्षिक। यहां भी वही, पोस्ट ऑफिस में जब आप वैसे खाता खुलवाएंगे, नॉर्मली खाता खुलवाएंगे, जनरल खाता, तो वहां पे लगभग चार परसेंट वार्षिक ब्याज मिलता है। बैंकों में चार परसेंट से कम मिलता है। तो यहां पर जनरली खाते में चार परसेंट मिलता है, लेकिन ये जनरली खाता नहीं है, ये एम आई एस के तहत एक विशेष खाता है और इसकी सीमा है एक हजार से कम से कम, अधिक से अधिक साढ़े चार लाख। इसमें छह दशमलव छह परसेंट के हिसाब से ब्याज मिलेगा। कितने समय तक ब्याज मिलेगा, तो पांच वर्ष तक मिलेगा। चाहे जितना आप एक बार में जमा कर दीजिए, ब्याज मिलता रहेगा और दोबारा पैसा जमा नहीं होगा। जैसे आपने एक बार में अगर एक लाख रुपए जमा कर दिया तो अब फिर पांच साल तक आप इसमें जमा नहीं कर पाएंगे। साढ़े पांच वर्ष तक आपको ब्याज मिलता रहेगा। उसी ब्याज से आप अपने बच्चे की ट्यूशन की फीस, पढ़ाई जो आप करना चाहें बच्चे के लिए कर सकते हैं। तो हम आपको एक उदाहरण के माध्यम से समझाते हैं कि अगर आप इतना इन्वेस्ट करेंगे तो महीने में कितना मिलेगा, उसके अनुसार आप अपने हिसाब से, अपनी क्षमता के अनुसार आप इन्वेस्ट करके इस योजना का लाभ ले सकते हैं। इसका खाता कहाँ खुलेगा, तो इसका खाता केवल पोस्ट ऑफिस में खुलेगा, बैंक में नहीं खुलेगा, क्योंकि ये पोस्ट ऑफिस की योजना है, है ना। Post office saving scheme के तहत M I S monthly income scheme नाम से खाता खुलेगा और पांच वर्ष तक के लिए होगा। पांच वर्ष के बाद ये खाता अपने आप समाप्त हो जाएगा। तो चलिए एक उदाहरण के माध्यम से आपको समझाते हैं। जैसे मान लीजिए आप, आपने खाता खुलवाया तो आपने जमा किया दो लाख रुपए, एक दो तीन चार पांच, दो लाख रुपए आपने जमा कर दिया। तारीख, तारीख डाल देते हैं। मान लीजिए आज तारीख है चौदह जनवरी 2022 को आपका खाता खुल गया दो लाख रुपए। इस खाते की मैच्योरिटी कब होगी? तो यही तारीख मान लीजिए तेरह या चौदह जनवरी 2022 पाँच सत्ताईस, यानी चौदह जनवरी के पहले इसकी खाते की वैधता समाप्त हो जाएगी। अब दो लाख रुपए आपने जमा किया, ब्याज कितना मिल रहा है? छह दशमलव छह परसेंट वार्षिक। ठीक है, तो छह दशमलव छह परसेंट वार्षिक के हिसाब से कितना हो जाएगा? तेरह हजार दो सौ रुपए। छह परसेंट, छह दशमलव छह परसेंट वार्षिक के हिसाब से दो लाख रुपए का ब्याज एक साल का कितना होगा? तेरह हजार दो सौ। अगर आप तेरह हजार दो सौ में बारह का भाग कर दें तो एक महीने का आ जाएगा, तो बारह एक कम बारह, बारह एक कम बारह डबल जीरो, यानी कि ग्यारह सौ रुपए प्रति माह। मतलब दो लाख रुपए आपने जमा किया, छह दशमलव छह परसेंट वार्षिक ब्याज के हिसाब से एक महीने का ब्याज हुआ ग्यारह सौ रुपए, यानी आपको हर महीने ग्यारह सौ रुपए मिलता रहेगा। खास बात यह है कि आप ग्यारह सौ रुपए जाकर के निकाल सकते हैं, फिर अगले महीने जाकर निकाल सकते हैं। आमतौर पे होता क्या है कि जब आप दूसरे खातों में क्या होता है कि जब पैसा जमा कर देते हैं तो जो ब्याज होता है वो निकाल नहीं सकते, वो पांच साल जब बीत जाएगा तब उसके बाद पूरा जोड़ कर मिलता है। लेकिन यहाँ ऐसे नहीं है, यहाँ हर महीने आप ब्याज की रकम निकाल सकते हैं अपने बच्चे के ट्यूशन फीस के लिए, पढ़ाई के लिए, क्योंकि बच्चे के नाम से खाता खुला है या आपके भी नाम से खाता खुला है तो बच्चे की प्रेफरेंस है उसमें, यानी कि बच्चे के लिए है। तो ग्यारह सौ रुपये पर महीना, बारह महीने का हो गया तेरह हजार दो सौ रुपये। ठीक है, अब मान लीजिए कि इसकी अधिकतम सीमा है साढ़े चार लाख, यानी चार लाख पचास हजार रुपए। अगर आपने इतना जमा कर दिया, इससे ज्यादा आप जमा कर ही नहीं सकते। अगर इससे ज्यादा जमा करने की बात होती तो जो बहुत बड़े पैसे वाले लोग हैं वो करोड़ों रुपए जमा कर देते ना, क्योंकि बहुत ज्यादा ब्याज मिल रहा है। इसलिए गरीब ही इसका इस्तेमाल कर सकें, इसलिए इसकी सीमा चार लाख पचास हजार रुपए ही रखी गई है। अगर आप इतना करते हैं तो ब्याज दर तो वही है छह दशमलव छह परसेंट वार्षिक। अब इसके हिसाब से आपको मिलेगा एक माह का, प्रति माह, प्रति माह का आपको मिलेगा चौबीस सौ पचहत्तर रुपए, यानी लगभग पच्चीस सौ रुपए। अब इसका आप मल्टीप्लाई कर देंगे बारह में तो एक वर्ष का कितना हो जाएगा, तो साढ़े चार लाख इन्वेस्ट करते हैं तो चौबीस सौ पचहत्तर रुपए प्रति महीने आप जा करके निकाल सकते हैं। कब तक निकाल सकते हैं? पांच वर्ष तक निकाल सकते हैं। और जैसे ही पांच वर्ष पूरा हो जाएगा, जो आपका जमा है मूलधन वो भी निकल जाएगा। यानी हर महीने ब्याज आप निकालिए पांच वर्ष तक, उसके बाद मैच्योरिटी जब होगी तो आपको जितना जमा है वो पूरा मिल जाएगा अलग से। तो अब एक पल के लिए देख लेते हैं कि मान लीजिए कि साढ़े चार लाख रुपए आपने जमा किया, तो साढ़े चार लाख रुपए तो आपको मिलेगा ही मिलेगा पांच साल के बाद। इसके अलावा चौबीस सौ पचहत्तर रुपए प्रति महीना साठ महीने का कितना हो जाएगा? एक लाख अड़तालीस हजार पांच सौ रुपए। दोनों जोड़ दीजिए तो कितना हो जाएगा? पांच लाख अट्ठानवे हजार पांच सौ रुपए। यानी एक लाख अड़तालीस हजार पांच सौ रुपए आपको पांच साल में ब्याज मिला, मूलधन बचा ही बचा है। ध्यान रहे, एक व्यक्ति के नाम से एक ही खाता खोला जा सकता है, यानी एक बच्चे के नाम से एक ही खाता खुलेगा, चाहे गार्जियन खुलवाएं चाहे बच्चा। अगर मान लीजिए दो बच्चे हैं तो दोनों के नाम से खाता खुल सकता है, जॉइंट खाता भी हो सकता है, तीन लोगों के साथ भी खुल सकता है खाता। ठीक है, तो M I S monthly income scheme में ये पोस्ट ऑफिस की सबसे अच्छी योजना है कि एक ही बार में जो भी आपके पास बचत है आप जा करके जमा कर दीजिए और हर महीने आप जा करके ब्याज निकाल करके उसका अपने बच्चे की पढ़ाई में इस्तेमाल करिए। जैसे ही पांच साल हो जाएगा, जो आपने मूलधन जमा किया था वो मूलधन आप जा करके निकाल लीजिए। ठीक है, तो पोस्ट ऑफिस में जो साधारण सेविंग होता है, बचत होता है, उस पर चार परसेंट ब्याज मिलता है लगभग, लेकिन यहाँ छह दशमलव छह परसेंट के हिसाब से है, इसलिए ये बेहतर है। मुझे पूरा भरोसा है कि आपको इस योजना के बारे में बहुत अच्छे से पता चल गया, किसी प्रकार का कोई संशय नहीं होगा। कोई भी प्रश्न अगर रह गया, कुछ बातें छूट गई हैं तो निसंकोच आप कमेंट करिएगा, हम कमेंट के माध्यम से उत्तर दे देंगे। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।